आप सभी का स्वागत है एक आँख से बारह गन्ने, वो भी गमले में और कहाँ पर? घर में, यानी हर घर में गन्ना उगाया जा सकता है। गन्ना बहुत से लोग हैं जो गन्ने को खाते भी हैं और इसका जूस भी पीते हैं और काफ़ी लाभकारी होता है। गमले में गन्ना उगा सकते हैं। जब बाहर हम गन्ना ख़ासतौर से शहरों में ख़रीदते हैं तो गन्ना हमें पुराना मिलता है, दो दिन, तीन दिन का, चार दिन का पुराना मिलता है। और जूस जो बनाते हैं तो काफ़ी दिनों का गन्ना रखे रहते हैं, करीब दस दिन का, बारह दिन का गन्ना भी रखते हैं, जिससे जिससे इसकी क्वालिटी ख़राब हो जाती है। किसान भाई और हमारे जो अन्य गन्ने में इंटरेस्टेड लोग हैं, वह गन्ना अपने घर में भी उगा सकते हैं। हमने प्रोसेस बाय प्रोसेस आखिरी तक इसमें दिखाया है कि पॉट में, यानी गमले में गन्ना उगा सकते हैं। गमले में गन्ने को उगाने की आवश्यकता क्या है कि गन्ने का चूँकि लंबाई ज़्यादा होती है तो गमला भारी बड़ा होना चाहिए। और गमला अगर बड़ा हो साथ में जब गन्ना बड़ा हो जाता है गमले की गिरने की संभावना रहती है, भारी गमला होना चाहिए तब हम गन्ना अच्छे तरीके से उगा सकते हैं। कैसे उगाएँगे? सिंगल बड के टुकड़े काट लें। हमने पोर्ट्रे इस वीडियो के आखिरी में दिखाया है, उसमें सिंगल बड के टुकड़े आप अपने घर पर ट्रीट करके, गर्म पानी में केवल ट्रीट करके, कोई दवाई डालने की आवश्यकता नहीं है, ऑर्गेनिक तरीके से आप गन्ने को उपजा सकते हैं। ट्रीट करके गर्म पानी कितना, जो हाथ सहने लायक गर्म पानी हो, उसमें ट्रीट करके आधा घंटे तक ट्रीट करने के बाद जो पोटरे हैं उसमें लगा दें। और पोटरे में एक तिहाई भाग कोकोपिथ, एक तिहाई भाग बर्मी कंपोस्ट और वन थर्ड गार्डन सॉइल, यानी जो पीली दोमट मिट्टी होती है उसको आपस में मिला लें। और अगर आपके पास चूना है तो चूने का पानी में भी गन्ने के बीज को डुबो लें। और डुबोने से फ़ायदा होगा, जितने फंगस जनित रोग होंगे ख़त्म हो जाएँगे, बैक्टीरिया से भी रोग ख़त्म होंगे और गन्ना आपका स्वस्थ होगा। इसके अलावा किसान भाइयों को इस गमले को यहाँ देखना चाहिए किस तरीके से इसकी जो टिलरिंग हुई है इनिशियल स्टेज में, मैंने स्टेप बाय स्टेप जैसे गन्ने को उगाया है वो यहाँ पर दिखाया है। और ये टिलर्स एक स्टेज पर काफ़ी अभी आपने शुरुआत में देखा काफ़ी स्वस्थ हो गए हैं। इस तरीके से आप घर में गन्ना गन्ना उगा सकते हैं। अगर तीन गमले आपके पास हैं तो छत्तीस से चालीस गन्ने उगा सकते हैं। और चालीस गन्ने का अगर हम वेट, अच्छा वेट हमें मिल जाता है, करीब सिक्सटी के जी वेट मिल जाता है। और सिक्सटी के जी अगर हम वेट की बात कर लें तो इसमें करीब तीस से पैंतीस लीटर जो गन्ने का जूस है उसको हम निकाल सकते हैं। यानी एक घर में केवल तीन गमलों में गन्ना उगा करके 35 लीटर तक गन्ने का जूस निकाला जा सकता है और उसको निकाल करके आप बिल्कुल स्वस्थ गन्ना होगा, ऑर्गेनिक गन्ना होगा और उसको अगर इस्तेमाल करते हैं तो ज़्यादा बेहतर है, बहुत अच्छा है। ये बहुत छोटा सा काम है, केवल एक आँख का टुकड़ा लेना है, पोल्ट्री में उसको लगाना है, इक्कीस दिन बाद बहुत तैयार हो जाती है इस तरह के गमले में इसको लगा देना है। कोकोपीट का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, मिट्टी नहीं गिरेगी, घर आपका गंदा भी नहीं होगा और गन्ना आपका तैयार हो जाएगा। जो प्रजातियाँ हैं वो अच्छी प्रजातियाँ जो खाने के लिए आती हैं, चाहे आप कोजे पचासी तैयार कर लें, अभी नई प्रजातियाँ तेरह दो सौ पैंतीस है, चौदह दो सौ एक हार्ड गन्ना होता है, इसको उगाने की आवश्यकता घर पे नहीं है। हाँ, तेरह दो सौ पैंतीस के अलावा पंद्रह जीरो तेईस को आप उगा सकते हैं, बहुत अच्छी होती है। और एक पुरानी वैरायटी है पहले की जिसको हम रसगुल्ला कहते हैं, कोसा अट्ठासी दो सौ तीस, वो खाने में काफ़ी अच्छी होती है, घर में उसको आप यूज़ कर सकते हैं। और उसका जो जूस होता है वाइट कलर का होता है, जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। गन्ने का जूस जब भी निकालें तो ज़्यादा एक्सट्रैक्शन ना करें ताकि उसमें सेलुलोज ना आने पाए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।